नमस्कार दोस्तों, accounts masti चैनल में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम जो चैप्टर नंबर सिक्स में क्वेश्चंस रह गए हैं, लास्ट के कुछ ही क्वेश्चंस हैं, आज मैं उन क्वेश्चंस पे video बनाने जा रही हूँ, हूँ, जैसे कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। इससे पहले वाली videos में मैंने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू तक के सॉल्यूशंस डाल चुके हैं। आज हम करेंगे question number twenty three, book shivlal, chapter six, dissolution of partnership firm. और मैंने क्वेश्चन नंबर, चैप्टर नंबर सेवन की भी video बना के अपलोड कर चुकी हूँ। आप सभी इसके डिस्क्रिप-, डिस्क्रिप्शन में video की लिंक देख लेना। चलिए क्वेश्चन करते हैं। अगर आपको video अच्छी लगती है तो लाइक तो कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और कमेंट करके बताइएगा। क्वेश्चन थ्री है, Sneha, Sanu and Shivani were partners in a firm sharing profit and losses in the ratio of three to one. They agree to dissolve their partnership on 31st March 2018, on which date their balance sheet was as follows. ये बैलेंस शीट दी हुई है, इसमें आप देखेंगे कि कैपिटल यहाँ दो लोगों की दी है, स्नेहा और सानू की, शिवानी की नहीं दी है। मतलब ये जो शिवानी की कैपिटल दी है ये एक्चुअल में कैपिटल है नहीं, यह भी कंपनी के लिए लॉस है। इसने अभी इसने कैपिटल अपनी लाई नहीं है। चलिए अपन को अभी इससे कोई मतलब नहीं है। नीरज का लोन है, नीरज पार्टनर नहीं है, इसका लोन आएगा। क्रेडिटर्स आएगा, लाइफ इंश्योरेंस फंड भी आएगा क्योंकि एक तरह से ये फंड है। Machinery stock investment, life insurance policy भी आएगा। डेप्टर्स लेंगे, कैश एट बैंक और शिवानीज कैपिटल नहीं लेंगे। और इसी के साथ हमें यहाँ पे इसका वो भी दिया हुआ है कि किससे हमें कितने पैसे मिले या हमें किसको कितने पैसे देने हैं। चलिए हम पढ़ते जाएँगे और आपको बताते जाएँगे और लिखते जाएँगे, करते हैं। सिर्फ आप एक चीज़ देख लीजिए कि ये जो डेप्टर्स हैं realise fifty percent of the book value, मतलब हमें डेप्टर्स दिए हैं twenty six thousand one hundred के, जिसका हमें फिफ्टी परसेंट निकाल के लिखना है। चलिए question number twenty three, question twenty three realisation account.
अकाउंट। सबसे पहले दिया है, यहाँ पे टू आप लिखते जाइएगा, हम मैं ऐसे लिख देती हूँ शॉर्ट में। चलिए चल, टू मशीनरी, मशीनरी है one lakh twenty one thousand five hundred की। टू स्टॉक, स्टॉक है हमारा twenty two thousand six hundred and fifty rupees. To investment है हमारे पास forty four thousand four hundred and ninety rupees का। अब आता है एल आई पी, मतलब लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी, जिसको शॉर्ट में हम लिख देते हैं एल आई पी। आप लोग फुल ही लिखिएगा, ये तो मैं करवा रही हूँ इसीलिए शॉर्ट में लिख देती हूँ। फोर्टी टू थाउजेंड का। टू डेप्टर्स रह गया हमारा, डेप्टर्स हैं twenty seven thousand nine hundred, और जो मैंने बताया था twenty six thousand one hundred वो बैड डेप्ट रिजर्व कम करके दिया हुआ है, हमें ओरिजिनल लिखना था। टू कैश, इतना ही एडजस्टमेंट है यहाँ, मतलब इतना ही दिया हुआ है बैलेंस शीट में। यहाँ बाय क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स है हमारे fifty five thousand five hundred के। लोन दिया हुआ है, किसका लोन है? नीरज का, एंस लोन कितना है? थर्टी थाउजेंड दिया, thirty thousand. By bad debt provision कितने का है? एटीन हंड्रेड का। बाय कैश, और कुछ तो नहीं छूटा, ऐसा लग रहा है छूट गया। Life insurance fund L I P छूट गया, यहाँ लिख लीजिए by life insurance fund forty two thousand का। पॉलिसी और फंड दोनों एक ही अमाउंट है, फोर्टी टू थाउजेंड, यहाँ पॉलिसी यहाँ फंड। चलिए मशीन से मिला हमें, मशीनरी से मिला हमें sixteen thousand five hundred rupees. Stock से मिला हमें, स्टॉक से मिला ट्वेंटी वन थाउजेंड। इन्वेस्टमेंट से मिला हमें फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। और, और क्या रह गया? L I P life insurance policy से मिला हमें thirty six thousand, thirty six thousand rupees मिले हैं।
और रह गया है डेप्टर्स। डेप्टर्स में मिले हमें 6,450 रुपीज़। और उस क्वेश्चन में उस जहाँ पे सब चीज़ें लिखी हुई हैं वहाँ पे लिखा है the investment of the value of 19,000 were not recorded in the books taken over by the creditors. मतलब इन्वेस्टमेंट जो 19,000 के नहीं लिखे थे हमने इसमें, वो यहाँ पे लिखेंगे। कितने के हैं इन्वेस्टमेंट, कितने के थे? 19,000 रुपीज़ के, 19,000 के। और हो गया ना सब, मशीनरी हो गया, स्टॉक, इन्वेस्टमेंट और life insurance policy, debtors, investment, दो इन्वेस्टमेंट थे। चलिए अब इधर आ जाएगा क्रेडिटर्स। क्रेडिटर्स हमने दिए हैं 36,000 के। एन का लोन, लोन का है 30,000, रियलाइजेशन एक्सपेंस है, रियलाइजेशन एक्सपेंस दिया हुआ 1800 रुपीज़। और इसमें क्रेडिटर्स, इसमें जो क्रेडिटर्स हैं उसका एक एडजस्टमेंट दिया हुआ है। देखिए, the investment of value of 19,000 were not recorded in book taken over by the creditors. इसका मतलब ये है कि जो क्रेडिटर्स थे, इस, इस, इन लोगों ने 19,000 के हमसे इन्वेस्टमेंट लिए थे, तो वो इन्वेस्टमेंट तो हमने यहाँ लिख दिए 19,000, लेकिन क्रेडिटर से माइनस नहीं किए। जब हम क्रेडिटर से इन्हें माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा 36,000, इसीलिए मैंने यहाँ पे 36,000 लिखा है। और हम यहाँ पे लिख देंगे क्रेडिटर्स 19,000, यहाँ पे क्रेडिटर्स 19,000 का भी लिखना पड़ेगा हमें, यहाँ पे लिखना पड़ेगा क्रेडिटर्स 19,000 भी, क्रेडिटर्स 19,000 भी यहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे लगभग हमारा सब लिख गया है, देख लेते हैं। हाँ चलिए, और यहाँ पे भी हो गया है सब कुछ।
देखते हैं। लाइफ इंश्योरेंस फंड हमने लिख लिया है, थर्टी सिक्स थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट भी लिख लिए हैं, स्टॉक भी लिख लिया है हमने। Debtors one lakh sixty five thousand था, ये one lakh sixty five thousand था, यहीं पे अपना आंसर नहीं आ रहा था। और बाकी हमने सब कुछ लिख लिया है, और कुछ रह तो नहीं गया। देखिए इसमें डेप्टर्स जो हैं, डेप्टर्स का एक एडजस्टमेंट जो है वो हमने छोड़ दिया है। वो कौन सा एडजस्टमेंट छोड़ दिया है? डेप्टर्स जो हमें कितने के दिए हुए हैं यहाँ पे, twenty seven thousand nine hundred के। इसमें से जो एक पार्ट था पंद्रह हज़ार रुपये का, फिफ्टीन थाउजेंड का, जब हमने उसे बेचा तो उसमें हमें ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ मिले, जो कि हमने यहाँ पे नहीं लिखा है। तो यहाँ पे एक बार और डेप्टर्स लिखेंगे और उसमें हमें कितने मिले हैं, twelve thousand rupees, twelve thousand मिले हैं। ये ट्वेल्व थाउजेंड, कंफ्यूज मत होना, ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ मिले हैं। और जब हमने twenty seven thousand nine hundred में से फिफ्टीन थाउजेंड माइनस किए तो जो भी अमाउंट आया हमारा उसका हमने फिफ्टी परसेंट कम किया। तो जब फिफ्टी परसेंट हमने उससे कम किया और फिर उसे बेचा तो उससे हमें six six thousand four hundred and fifty rupees मिले। इसीलिए हमारा आंसर, मतलब जब मैं कैलकुलेटर में कर रही थी तो गलत आया। और अब हमारा यहाँ पे सब कुछ कंप्लीट हो चुका है। ल-, और हमने एक चीज़ और यहाँ पे नहीं लिखी है, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी। अच्छा लिख लिए, लिख लिए, कोई बात नहीं। चलिए और अब यहाँ पे लिख देंगे टू रियलाइजेशन प्रॉफिट। कितने का प्रॉफिट हुआ है रियलाइजेशन में हमें, ninety five thousand four hundred and ten rupees. Total हो जाएगा फोर्टी फोर, मतलब four lakh forty one thousand two hundred and fifty rupees. यहाँ का टोटल भी उतना ही है, four lakh forty one thousand two hundred and fifty rupees. ये क्वेश्चन थोड़ा कंफ्यूजिंग था और ये मेरे ख्याल से I am P है क्वेश्चन।
चलिए यहीं पे हमारा क्वेश्चन नंबर 23 भी कंप्लीट हो चुका है। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 भी कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 भी इजी है, उसमें भी ऐसे ही कुछ है। चलिए करते हैं तो हमें ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। Question number 24, Shilpa, Meena and Nanda decided to dissolve their partnership on 31st March 2018। ये दी हुई है balance sheet. Provision for doubtful debts हम लिखेंगे, जनरल रिजर्व नहीं लिखेंगे, क्रेडिटर्स लिखेंगे, बैंक लोन लिखेंगे और ये लिखेंगे नंदास कैपिटल और कैश छोड़ के। ये एडजस्टमेंट जो हमें दिए है वो हम पढ़ते जाएंगे और करते जाएंगे, आपको बता देते हैं। वैसे इस वाले में सिर्फ एक ही दो चीज़ें हैं जो हमने मतलब करनी पड़ेंगी, वही है। देखिए इसमें भी जो डेप्टर्स हैं वो दो बार बिके हैं। देखिए the stock और डेप्टर्स दो चीज़ है इसमें। The remaining stock was sold at 14,000 and debtors amounting to 10,000 realise 8,000। Land sold 1,10,000। The remaining debtors realise 50% at their book value. मतलब इसमें बुक, बुक वैल्यू पे देने हैं। मतलब डेप्टर्स जो 18,600 के थे उससे जब हमने 10,000 के डेप्टर्स निकाले और बेचे तो उससे हमें 8,000 रुपीज़ मिले। लेकिन जो बाकी के बचे हुए थे उसका जो बुक वैल्यू मतलब 8,600 का जब हम 50% लेस करते हैं तो आ जाता है 4,300 रुपीज़। तो बुक वैल्यू पे लिखा था, जब हम इससे लेस करेंगे फिफ्टी, 50% तो four thousand three hundred and four thousand three hundred rupees आ जाएगा। Cost of realisation amounted to 1,200। There was a typewriter not recorded in books. जैसे उस क्वेश्चन में हमने देखा था कि इन्वेस्टमेंट नहीं लिखे थे और क्रेडिटर्स द्वारा ले लिए गए थे, ऐसे ही यहाँ पे है। यहाँ पे टाइपराइटर है जो कि हमारी असेट्स है, मतलब जहाँ हमने इन्वेस्टमेंट लिखे थे वहीं हम टाइपराइटर लिखेंगे। Which were taken over by one of the creditors at this value, prepare realization account 6,000 के हैं। ये भी क्वेश्चन इजी है, इसमें भी प्रॉफिट निकला है हमारा। चलिए कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 है ये।
Question 24, realisation account. छोटा क्वेश्चन है, बस थोड़ा समझना पड़ता है। Land 81,000, stock 56,760 rupees, debtors, debtors हमारे हैं 18,600 के, टू कैश, तीन ही चार चीज़ें हैं इसमें। क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स हैं दिए हुए हैं 37,000 के, लोन दिया हुआ है बैंक का 20,000 रुपीज़, बैड डेप्ट प्रोविज़न दिया है 1,200 बाय कैश। क्रेडिटर्स हम पहले पेड ऑफ कर देंगे। क्रेडिटर्स में मिले हमें 37,000, बैंक का लोन, बैंक लोन यहाँ भी लिख लीजिए नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएँगे। कितने हैं 20,000। बैंक वाले में तो हम कोई वो नहीं कर सकते कि फुल सेटलमेंट में पेड करें। रियलाइजेशन एक्सपेंस कितने के हैं 1,200 के। यहाँ पे हम जब ले लैंड बेचेंगे तो हमें मिले, जब हम लैंड बेचते हैं, लैंड का इसमें हाँ 1,10,000 रुपीस मिलेंगे। कितने 1,10,000 रुपीस। स्टॉक, स्टॉक भी हमारा दो, दो बार हमने बेचा। एक बार जब हमने बेचा तो हमें मिल गए 41,660 रुपीज़ का। जब हम बेचते हैं तो उससे हमें 35,000 रुपीज़ मिल जाते हैं, और जो रिमेनिंग पार्ट रह जाता है स्टॉक का उससे हमें मिलते हैं 14,000 रुपीज़। बुक में दिया हुआ है जहाँ एडजस्टमेंट है। और डेप्टर्स में भी ऐसे ही था, एक डेप्टर जब हमने 10,000 के लिए जब हमने उसे बेचा तो उससे हमें 8,000 रुपीज़ मिले, और एक जगह डेप्टर्स का जब हम 50% करते हैं तो वो आ जाता है 4,300 रुपीज़, 4,300 रुपीज़। अब एक चीज़ और वहाँ पे लिखी हुई है, टाइपराइटर, हाँ टाइपराइटर, टाइपराइटर जो है वो हमारा असेट्स है। जैसे हमने इन्वेस्टमेंट लिखा था ऐसे ये भी कितने का, सिक्स थाउजेंड का। यहीं पे हमारा ये क्वेश्चन भी, जितने भी चीज़ें दी हुई थी वो हमने लिख ली। इस क्वेश्चन में भी हमारा प्रॉफिट निकला है, to realisation profit twenty thousand nine hundred and forty rupees total है हमारा दोनों साइड का। यहाँ का है ट्वेंटी थ्री नहीं two lakh thirty five thousand five hundred, two lakh thirty five thousand five hundred rupees. यहीं पे हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर भी कंप्लीट हो गया। आप ये मत सोचिए कि मैं थोड़ा सा अटक जाती हूँ तो मुझसे बन नहीं रहा है, वो थोड़ा सा बुक में क्वेश्चन पढ़ना रहता है इसीलिए ऐसा लगता है कि अटक जाते हैं। और अगर आप video ध्यान से देखेंगे, अच्छे से समझेंगे तो आपको कॉन्सेप्ट ज़्यादा क्लियर होंगे। और मैं आपसे ये बता देना चाहती हूँ कि मैं इतनी मेहनत करके videos बना रही हूँ, अगर आप लोगों को video अच्छी लगती है, आप हमारे व्यूअर बनते हैं, तो आप हमें सिर्फ कमेंट कर दीजिए कि आपको video कैसी लग रही है। और बाकी तो मैं आपको सारे चैप्टर्स की video देती रहूँगी, आप बोलें चाहे ना बोलें। और मैं आपसे आशा करूँगी कि इसी चैप्टर के जो और क्वेश्चन हैं बहुत ही इजी इजी क्वेश्चंस हैं, करिए, आपको बहुत मज़ा आएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। और, और मैंने शेयर चैप्टर पे भी एक video डाल चुकी है, वो भी देख लीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर भी कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव भी बता देती हूँ, वो भी बहुत इजी है। ये है सुरजीत राही वर पार्टनर्स, थ्री टू रेशो है, बैलेंस शीट दी हुई है। हम देखिए सुरजीत ने भी लोन दिया है, राही ने भी लोन दिया, मतलब दोनों लोन नहीं आएँगे, रिजर्व नहीं आएगा, कैपिटल नहीं आएगी, सिर्फ आएगा क्रेडिटर्स। यहाँ पे बैंक नहीं लिखे लेंगे हम, stock, debtors, furniture, plant, investment लेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस भी लेंगे। इस क्वेश्चन में शायद कुछ एक प्रॉफिट एंड लॉस हम नहीं लेंगे इसमें, क्योंकि ये रियलाइजेशन अकाउंट है। प्रॉफिट एंड लॉस जो है वो एक तरह से हमारा हमको प्रॉफिट है जिसको हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में, में बांटते हैं। Surjeet agree to take the investment, Stock 5000, debtors 18,500, furniture 4,500, plant 25,000, expenses realised amount 1,600, creditors 37,000। बहुत ही इजी सम है, कर लेते हैं। इसके बाद ये जो क्वेश्चन 26 है ये मैं नहीं कर रही हूँ इसीलिए क्योंकि ये इसमें जनरल एंट्री वाला है जो कि पेपर में इस चैप्टर से तो नहीं आता है, इसलिए आप भी इसमें परेशान मत होइएगा। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर 25। Question 25 realisation account. Realisation account सबसे पहले हम लिखेंगे स्टॉक। स्टॉक दिया है 6000 का, डेप्टर्स, डेप्टर्स हमें 19,000 के, फर्नीचर दिया है हमें 4,000 का, प्लांट दिया है हमें, plant sorry sorry plant 28,000 का, इन्वेस्टमेंट दिया है हमें 10,000 का टू कैश। यहाँ पे सिर्फ क्रेडिटर्स था, मैंने बताया था आपको, क्रेडिटर्स 38,000 बाय कैश। अब स्टॉक से हमें कितने मिले थे, 5,000। इन्वेस्टमेंट से हमें मिले थे 8,000। डेप्टर्स से मिले थे हमें 18,500। फर्नीचर से मिले हमें 4,500। प्लांट हमें मिले 25,000। और क्या रह गया, बस इतनी चीज़ें तो हैं। अब यहाँ पे आ जाएगा रियलाइजेशन लॉस। क्रेडिटर्स पेड कर देते हैं। क्रेडिटर्स हमने पेड किए 37,000 का, वहाँ लिखा होगा इन फुल सेटलमेंट। रियलाइजेशन एक्सपेंस है हमारा 1,600। टोटलिंग कर लेते हैं। टोटल है हमारा 10,056, नहीं नहीं नहीं, 1,05,600 रुपीज़। यहाँ का भी आ जाएगा 1,05,600 रुपीज़। लॉस आएगा हमारा 6,600 रुपीज़ का। इसी के साथ हमारा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 25 जो है वो भी कंप्लीट हो चुका है। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन था। एक बार और आपको बता दूं क्या, चलिए, जो चीज़ हमारी बैलेंस शीट में इस साइड लिखी होती है वो हम डायरेक्ट यहाँ लिख देते हैं। कैश एट बैंक नहीं लेते हैं, कैपिटल नहीं लेते, पार्टनर का लोन है तो नहीं लेते। ये चीज़ें हमें ध्यान रखनी कि ये कुछ चीज़ें जो हम नहीं लेते हैं, बाकी सारी चीज़ें हम ले लेते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस का इसमें जो दिया हुआ था वो हमने इसीलिए नहीं लिया क्योंकि जो प्रॉफिट एंड लॉस में जो प्रॉफिट होता है वो हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में बांटते हैं, ना कि रियलाइजेशन अकाउंट और रिवैल्यूएशन अकाउंट। इसी के साथ हमारा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 25 भी कंप्लीट हो चुका है। अगर video आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए। Thank you for watching. फिर मिलेंगे और नए क्वेश्चंस के साथ।